सब्सक्राइब कीजिए Crickonrail यूट्यूब चैनल को और दबाइए इस पास में दिए गए बेल आइकन को ताकि आपको मिल सके क्रिकेट और रेलवे से जुड़ी हर छोटी बड़ी अपडेट सबसे पहले। So hey guys, welcome back to the channel. मेरा नाम है संस्कार और आप देख रहे हैं Rail Talks. तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं हम लोग हमारे आज के Rail Talks एपिसोड को। लेकिन एपिसोड शुरू करने से पहले यहाँ पर एक छोटी सी अपडेट है और वो है हमारी क्रिकेट टॉक सीरीज़ को लेकर। तो दोस्तों यहाँ पर अभी हमारी जो क्रिकेट टॉक सीरीज़ है उसको मैं पॉज कर रहा हूँ। हो सकता है कि आने वाले एक दो महीने तक ये जो सीरीज़ है ये पॉज पर रहेगी, उसके बाद में हम लोग इस सीरीज़ को जो है कंटिन्यू करेंगे। उसको लेकर थोड़े बहुत रीजन्स हैं जो कि मैं यहाँ पर नहीं बता सकता। हो सकता है कि आने वाले टाइम में शायद मैं सीरीज़ को थोड़ा पहले भी रिज्यूम कर दूँ। जैसी भी अपडेट रहेगी आपको आगे जाकर मैं बता दूंगा। तो अभी हम लोग बढ़ते हैं वीडियो में आगे, बात करते हैं यहाँ पर हमारी सबसे पहली अपडेट की। तो दोस्तों यहाँ पर जो सबसे पहली अपडेट निकल कर आ रही है वो आ रही है सियलदा रेलवे स्टेशन को लेकर। तो दोस्तों यहाँ पर सियलदा रेलवे स्टेशन पे एक वर्टिकल वॉल गार्डन को जो है डेवलप किया गया है और उसको डेवलप किया गया है यहाँ पर स्टेशन का जो परिसर है वहाँ पर प्योर हवा वगैरह के लिए, क्योंकि वहाँ पर जो बोल सकते हैं आप जो हवा वगैरह पास होकर जाएगी रेलवे स्टेशन के अंदर वो जो है काफ़ी ज़्यादा स्वच्छ रहेगी, काफ़ी ज़्यादा साफ़ रहेगी, काफ़ी ज़्यादा प्योर रहेगी। ऐसे में यहाँ पर जो स्टेशन का परिसर है उसमें भी आप जो बोल सकते हैं पूरा जो इन्वायरमेंट रहेगा वो काफ़ी ज़्यादा अच्छा हो जाएगा। उम्मीद करते हैं कि आगे जाकर Indian रेलवेज और बाकी जो स्टेशन है हमारे बड़े-बड़े और छोटे-छोटे सब जगह ऐसा ही इनिशिएटिव लेती रहेगी ताकि सब जगह पैसेंजर्स जो हैं वो एक जैसी फैसिलिटी के साथ में रह सकें। दोस्तों यहाँ पर जो अगली अपडेट निकल कर आ रही है वो आ रही है हमारी मुंबई की Ac local को लेकर। तो दोस्तों बहुत ही जल्दी यहाँ पर मुंबई की जो Ac local है यहाँ पर 12 और रैक्स जो हैं वो अलॉट किए जाने वाले हैं। पर्टिकुलरली अगर हम लोग बात करें तो यहाँ पर जो 6 रैक्स हैं वो जाने वाले हैं सेंट्रल रेलवे के पास में और 6 रैक्स जो हैं वो जाने वाले हैं वेस्टर्न रेलवे के पास में। और बेसिकली अगर हम लोग मेजर मेजर रूट्स की बात करें तो दोस्तों यहाँ पर जो मेजर रूट होने वाले हैं वो होने वाले हैं मुंबई से लेकर पुणे, मुंबई से लेकर थाने और मुंबई से लेकर वडोदरा वगैरह। काफ़ी सारे ऐसे रूट्स वगैरह जो हैं उनको फाइनलाइज किया गया है रेलवे की तरफ से। तो आने वाले टाइम में आपको बहुत ही जल्दी यहाँ पर जो मुंबई की Ac local है उसमें शायद आपको बहुत ज़्यादा चेंजेस भी देखने के लिए मिलेंगे, क्योंकि बताया ये जा रहा है कि यहाँ पर जो Ac local है इनको मिनी Train 18 का नाम दिया गया है, क्योंकि यहाँ पे जो Train 18 के काफ़ी सारे जो फीचर्स हैं उसको इंक्लूड किया गया है इन रैक्स के अंदर। तो यहाँ पर जो अब नए रैक्स निकल कर आ रहे हैं आईसीएफ चेन्नई से वो काफ़ी ज़्यादा बोल सकते हैं जो आधुनिक होंगे, काफ़ी ज़्यादा जो है मॉडर्न होंगे। तो उम्मीद करते हैं कि बहुत ही जल्दी ये जो रैक्स है इनको अलॉट कर दिया जाएगा और आप लोग इन रैक्स में काफ़ी ज़्यादा जल्दी सफ़र कर पाएंगे। दोस्तों यहाँ पर जो अगली अपडेट निकल कर आ रही है वो आ रही है Shalimar Express को लेकर। तो दोस्तों यहाँ पर मुंबई सीएसएमटी पर यहाँ पर जो Shalimar Express है वहाँ पर इसमें से एक संदिग्ध जो है पैकेट वगैरह मिला, उसके साथ में लेटर वगैरह लिखा हुआ था। उस लेटर में लिखा हुआ था कि ये जो पैकेट है ये आगे जाकर जो है दूसरा कोई जो है आदमी जो है उसको उठा लेगा। यहाँ पर जो हमारे बोल सकते हैं जो पैसेंजर्स वगैरह हैं उनने इसके बारे में यहाँ पर हमारे जो रेलवे के अधिकारी हैं उनको बताया। यहाँ पर जो पुलिस वगैरह है वो आई, उसके बाद में इस पैकेट वगैरह की पूरी तरीके से जांच वगैरह की गई, क्योंकि यहाँ पर अभी बीते दिनों यहाँ पर जो हमारी भारत की एजेंसीज वगैरह हैं उनने बताया था कि यहाँ पर मुंबई में जो है ब्लास्ट वगैरह की बहुत ज़्यादा चांसेस वगैरह हैं, तो उसकी वजह से यहाँ पर अभी जो है काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे हाई अलर्ट वगैरह चल रहा है और हो सकता है कि शायद उस पैकेट वगैरह में भी कुछ ऐसी संदिग्ध चीज़ें मिली हों, उसके बारे में अभी तक यहाँ पर जो है पुलिस ने बताया नहीं है। ओपन अपडेट जैसे ही आएगी आपको आगे जाकर पता चल जाएगा Rail Talks एपिसोड में। अगर आपको इसके बारे में और ज़्यादा डिटेल में पता हो तो आप लोग नीचे कमेंट बॉक्स में इसके बारे में डिटेल में बता सकते हैं। दोस्तों यहाँ पर जो अगली अपडेट निकल कर आ रही है वो आ रही है Northeast Frontier railway को लेकर। तो दोस्तों यहाँ पर Northeast Frontier railway के अंडर में तकरीबन 6200 किलोमीटर के जो रेलवे ट्रैक्स है वो आते हैं और यहाँ पर उनकी तरफ से अपडेट ये निकल कर आई है कि मार्च 2020 तक यहाँ पर तकरीबन 50% जो ट्रैक्स हैं उनको इलेक्ट्रीफाई कर दिया जाएगा। इसका मतलब कि आप लोग Northeast Frontier railway में मोस्टली यहाँ पर जितने भी पार्ट्स रहेंगे वहाँ पर आप लोग इलेक्ट्रिक लोकोमोटिव्स के साथ में ट्रैवल कर पाएंगे। काफ़ी अच्छी अपडेट है। उम्मीद ये करते हैं कि ये जो बचा हुआ फिफ्टी परसेंट का काम रहेगा ये भी काफ़ी जल्दी जो है रेलवे कंप्लीट कर लेगी और आप लोग Northeast Frontier railway में अगर एंटर करते हैं तो आप लोगों को पूरी तरीके से इलेक्ट्रिक रूट प्रोवाइड किए जाएंगे। दोस्तों यहाँ पर जो अगली अपडेट निकल कर आ रही है वो आ रही है नागपुर छिंदवाड़ा ब्रॉडगेज को लेकर। तो दोस्तों यहाँ पर नागपुर से लेकर छिंदवाड़ा के बीच का जो ब्रॉडगेज का पूरा आप बोल सकते हैं आप रेल खंड है या फिर जो रेलवे ट्रैक है ये तकरीबन डेढ़ सौ से लेकर दो सौ किलोमीटर के बीच का आप बोल सकते हैं पूरा रेल रूट है। इसका सिर्फ बीस किलोमीटर का काम बचा हुआ है, लेकिन यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा डिले डिले होता जा रहा है और अब यहाँ पर जो आप बोल सकते हैं गर्मी का सीज़न है वो सिर्फ ख़त्म ही होने वाला है, कुछ ही टाइम बचा है और यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा काफ़ी जगह जो आप बोल सकते हैं जो बारिश वगैरह है वो शुरू भी हो चुकी है। ऐसे में यहाँ पर ये जो बीस किलोमीटर का आप बोल सकते हैं जो ट्रैक वगैरह बनाने का काम है ये शायद बारिश की वजह से काफ़ी ज़्यादा डिले हो जाएगा, जिसकी वजह से ये जो पूरी रेलवे लाइन है ये अधूरी रह जाएगी और इसके लिए आप लोगों को शायद बहुत ज़्यादा वेट करना पड़ जाए नागपुर से लेकर अगर आप लोग छिंदवाड़ा के बीच में जो है ट्रैवल करना चाहते हैं तो। हम लोग उम्मीद करते हैं कि जो बारिश का सीज़न है उसके आने के पहले पहले ये जो सिर्फ बीस किलोमीटर का रेलवे ट्रैक का काम बचा हुआ है ये बहुत ही जल्दी रेलवे कंप्लीट कर लेगी, ताकि आप लोग बिना किसी परेशानी के इस रेल रूट पर भी ट्रैवल कर पाएँ। दोस्तों यहाँ पर जो अगली अपडेट निकल कर आ रही है वो आ रही है सहारनपुर रेलवे स्टेशन की तरफ से। तो दोस्तों यहाँ पर रेलवे ने काफ़ी टाइम से प्लान कर रखा है एक्स्ट्रा प्लेटफॉर्म्स वगैरह बनाने का, लेकिन ये सारी जो चीज़ें हैं, ये सारी जो आप बोल सकते हैं प्लान्स वगैरह हैं, ये डिले हो जाएंगे डेडिकेटेड फ्रेट कॉरिडोर की वजह से, क्योंकि यहाँ पर इस एरिया में जो है डीएफसी बनाने का जो पूरा काम है वो चल रहा है और रेलवे की तरफ से यहाँ पर अब इस चीज़ को क्लियर कर दिया गया है कि जब तक यहाँ पर डीएफसी का काम पूरा नहीं हो जाता और जब तक सहारनपुर के पास में से डीएफसी की लाइन नहीं निकल जाती है तब तक यहाँ पर आप बोल सकते हैं जो एक्स्ट्रा प्लेटफॉर्म वगैरह के जो काम है उनको नहीं किया जाएगा, क्योंकि रेलवे चाहती है कि पहले डीएफसी की लाइन निकल जाए उसके बाद में यहाँ पर जो है ज़मीन वगैरह का बोल सकते हैं आकलन वगैरह किया जाएगा, उसके हिसाब से यहाँ पर जो है एक्स्ट्रा प्लेटफॉर्म वगैरह का बनाने का जो बोल सकते हैं पूरा कंस्ट्रक्शन वगैरह का काम है उसे शुरू किया जाएगा। तो यहाँ पर अभी यहाँ पर हमारा जो पैसेंजर ट्रैफिक है वो शायद और थोड़ा यहाँ पर अनफैसिलिटेट हो सकता है, क्योंकि यहाँ पर सहारनपुर में एक्स्ट्रा प्लेटफॉर्म्स की बहुत ज़्यादा ज़रूरत थी और अगर ये बन जाते तो आने वाले टाइम में आप लोगों को काफ़ी ज़्यादा फैसिलिटी हो जाती। हम लोग उम्मीद करते हैं कि ये जो डीएफसी का पूरा काम है ये बहुत ही जल्दी कंप्लीट हो जाएगा, जिसके बाद में सहारनपुर में आप लोगों को एक्स्ट्रा प्लेटफॉर्म मिल जाएंगे और हमारा रेलवे का जो ट्रैफिक है वो और भी ज़्यादा फैसिलिटेट हो जाएगा।
दोस्तों यहाँ पर जो अगली अपडेट निकल कर आ रही है वो आ रही है गुवाहाटी के लोगों के लिए। तो दोस्तों यहाँ पर गुवाहाटी में अगर आप लोग रहते हैं और अगर आप लोग भी ट्रैवल करना चाहते हैं इलेक्ट्रिक लोकोमोटिव्स के साथ में, लेकिन अभी आप लोगों को गुवाहाटी रेलवे स्टेशन पे सिर्फ दिखते हैं डीजल लोकोमोटिव्स, तो दोस्तों यहाँ पर आप लोगों के लिए एक बहुत ही अच्छी अपडेट ये है कि यहाँ पर 2019 खत्म होते होते गुवाहाटी रेलवे स्टेशन पर भी इलेक्ट्रिक लोकोमोटिव्स पहुँच जाएंगे अपनी सर्विसेज देने के लिए। यहाँ पर गुवाहाटी रेलवे स्टेशन से डिफरेंट डिफरेंट जोन्स में train जाने के लिए जो इलेक्ट्रिफिकेशन का काम है वो काफ़ी ज़्यादा तेज़ी से किया जा रहा है और इस साल के एंड तक ये जो काम है ये कंप्लीट भी कर लिया जाएगा, जिसके बाद में गुवाहाटी जाने वाली जो ट्रेन है या फिर गुवाहाटी से आने वाली जो ट्रेन हैं वो इलेक्ट्रिक लोकोमोटिव्स के साथ में चलती हुई दिख जाएंगी, जिसके बाद में इन ट्रेन की स्पीड, पंक्चुअलिटी वगैरह जो है वो आपको पहले के मुकाबले काफ़ी ज़्यादा अच्छी देखने के लिए मिल जाएगी। दोस्तों यहाँ पर जो अगली अपडेट निकल कर आ रही है वो आ रही है बिलासपुर से चलने वाली पांच एक्सप्रेस ट्रेन्स को लेकर। तो दोस्तों यहाँ पर बिलासपुर से चलने वाली तकरीबन पांच एक्सप्रेस ट्रेन्स जो हैं उनमें अभी समर वेकेशन की वजह से जो है एक्स्ट्रा कोचेज जो है वो अलॉट किए गए हैं। ऐसे में तकरीबन ये जो पांच ट्रेनें हैं इनमें अमरकंटक एक्सप्रेस है, इसके अलावा भी यहाँ पर तीन चार ट्रेनें और हैं। तो ये जो है अभी एक्स्ट्रा कोचेस के साथ में चल रही हैं और रेलवे की तरफ से यहाँ पर जो है इन कोचेस को तीस जून तक के लिए जो है अलॉट किया गया था। लेकिन अभी यहाँ पर अच्छे रिस्पॉन्स को देखते हुए और उन लोग वो लोग जो है देख रहे हैं कि आने वाले टाइम में भी जो ये train है इनकी बुकिंग वगैरह काफ़ी ज़्यादा हो रही हैं। ऐसे में यहाँ पर रेलवे ने फैसला ये लिया है कि ये जो एक्स्ट्रा कोचेज जो अलॉट किए गए हैं इनको जो है अक्टूबर तक स्थायी रूप से इन ट्रेन्स को दिया जाएगा और अक्टूबर के बाद में भी अगर यहाँ पर अच्छा रिस्पॉन्स रहेगा तो शायद ये कोचेस परमानेंट रूप से भी मिल जाएँ। लेकिन अभी यहाँ पर रेलवे की तरफ से अपडेट ये आई है कि ये जो पाँच train है जो एक्स्ट्रा कोचेस के साथ में चल रही हैं इंक्लूडिंग अमरकंटक एक्सप्रेस, ये जो है अभी एक्स्ट्रा कोचेस के साथ में अक्टूबर तक चलती रहेंगी, जो कि एक काफ़ी अच्छी अपडेट है क्योंकि अगर आप इनमें से किसी भी train में ट्रैवल करते हैं तो आप लोगों को कंफर्म टिकट मिलने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा अच्छे रहेंगे। उम्मीद करते हैं कि आगे जाकर ये जो कोचेस अभी आप बोल सकते हैं अस्थायी रूप से अलॉट किए गए हैं, आगे जाकर स्थायी रूप से अलॉट हो जाएंगे, ताकि इन सारी ट्रेन्स में आप लोग बिना किसी परेशानी के और कंफर्म टिकट के साथ में ट्रैवल कर पाएंगे। दोस्तों यहाँ पर अगली और आज की जो फाइनल अपडेट निकल कर आ रही है वो आ रही है जबलपुर जंक्शन की तरफ से। तो दोस्तों अगर आप लोग मेरे Rail Talks एपिसोड को फॉलो करते होंगे तो आप लोगों को पता होगा कि यहाँ पर जो जबलपुर जंक्शन है यहाँ पर रीडेवलपमेंट वगैरह का काम होने वाला है। तो दोस्तों यहाँ पर रीडेवलपमेंट से हमारा मतलब है कि यहाँ पर जबलपुर जंक्शन में अंदर आने के लिए जो कर्व्स हैं, जो मतलब ट्रैक्स की जो कर्व्स हैं, उनको लेकर यहाँ पर रीडेवलपमेंट का काम किया जाना है। हम लोग स्टेशन परिसर की बात नहीं कर रहे हैं। तो दोस्तों यहाँ पर ये जो कर्व्स वगैरह रिपेयर वगैरह करने का काम चलेगा, ये जो रीशेड्यूल वगैरह करने का जो काम चलेगा, तब यहाँ पर काफ़ी सारी जो ट्रेन्स वगैरह है वो इफेक्टेड रहेंगी, काफ़ी सारी ट्रेन्स को कैंसिल करना पड़ेगा। ऐसे में यहाँ पर जो जबलपुर जंक्शन के रेलवे अधिकारी हैं उनका कहना ये है कि वो लोग जो है लॉन्ग डिस्टेंस की मोस्टली जितनी भी ज़्यादा ट्रेनें यहाँ पर चलती हैं उनको कम से कम कैंसिल करने की कोशिश करेंगे, यानी कि कैंसिल तो होंगी लेकिन वो कम से कम कैंसिल करने की कोशिश करेंगे। ऐसे में यहाँ पर काफ़ी सारी जो ट्रेनें हैं वो जबलपुर के आसपास जो दो स्टेशन हैं आधारताल और मदन महल, वहाँ से भी चला करेंगी। तो उम्मीद करते हैं यार कि ये जो आप बोल सकते हैं पूरा रीडेवलपमेंट वगैरह का काम है या जो रीशेड्यूलिंग वगैरह का काम है ये बहुत ही जल्दी कंप्लीट हो जाएगा, ताकि आपकी जब train जबलपुर जंक्शन पहुंचने वाली हो तो उसको आउटर में खड़ा ना होना पड़े।
आज के Rail Talks एपिसोड में यही थी कुछ मेजर मेजर अपडेट्स। मिलेंगे बहुत ही जल्दी एक और नए और फ्रेश एपिसोड के साथ में। और हाँ, आज क्रिकेट टॉक्स नहीं आएगा, मतलब अब नहीं आएगा जब तक मैं आपको नहीं अपडेट दे देता तब तक।
तो दोस्तों बस आज की वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो कर दो इसे जल्दी से लाइक कर दो, इसे शेयर अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ में। और अगर आप लोग आए हो चैनल पहली बार और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे दिख रहा होगा आपको चैनल का लोगो, जिसके ऊपर क्लिक कर आप कर सकते हैं चैनल को सब्सक्राइब। और पास में दिख रही होंगी और दो वीडियो जिनको देखना आप बिल्कुल ही मत भूलिएगा। मुलाकात होगी आपसे बहुत जल्दी एक और नई और interesting वीडियो के साथ में। तब तक के लिए be a traveller, be explorer. जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।